तो दोस्तो एक समय था महावारत का और महावारत के दोर में सबसे बड़े दानवीर थे कर्ण जिनके सामने कोई कुछ भी मांग लेता था और कर्ण कभी मना नी करते थे कुछ भी चीज दान देने से फिर चाहे उनकी जान क्यूं नहों इसलिए दोस्तो महावीर करन को महावीर के साथ साथ दान वीर करन भी कहा जाता था लेकिन दोस्तो आब महाबारत का समय निकल चुका और अब आ चुका है गोर कलियूग जहाँ पे कोई किसी को दान देने के लिए अपना एक बाल तक नहीं देता लेकिन फिर भी इंडिया में अभी कुछ ऐसे लोग है जो अभी भी बड़े बड़े दान करते रहते हैं और खास करके जब बात आती है बोलिवट के तो बोलिवट में सबसे बड़े दानी सिर्फ और सिर्फ अक्षे कुमार है जिया दोस्तों अक्षे कुमार जितने एक बड़े सुपरिश्टार है उतना ही बड़ा उनका दिल भी है उनके सामने कोई कुछ में मांगले अक्षे कुमार कभी मना नहीं करते जैसे कि आप सबको याद होगा कि जब पदमावत और पेडमेन दोनों फिल्म में एक साथ रिलीज होने वाली थी जब हाज जोड कर संजलीला भंसाली ने अक्षे कुमार से रिक्वेस्ट की कि अपनी पेडमेन फिल्म को वो आगे बढ़ा ले और उनकी फिल्म पदमावत को सोलो रिलीज हो जाने दे जब अक्षे कुमार ने दरिया दिली दिखाई और अपनी पेडमेन के रिलीज डेट बदल दी और पदमावत को सोलो रिलीज होने दिया उसके बाद दोस्तों क्या हुआ कि पेडमेन बोक्स ओफिस पर ठिक ठाक चल गई और पदमावत एक बड़ी ब्लोकबश्टर बन गए लेकिन दोस्तों आप चल रहा है 2020 और 2020 में अक्षेकुमार ने फिर से एक बार दरिया दिली दिखा दी है यहां दोस्तों जैसे कि आप सबको पता होगा कि 2020 में अक्षेकुमार की चार फिल्में अनॉंस हुई थी जिसमें पहली थी सूरेवन सी जो रिली जोगे 27 मार्च को उसके बाद ईद के मोके पर लचमी बम दिवाली के मोके पर प्रत्वी राज चोहान और क्रिसमस के मोके पर उनकी फिल्म आने वाली थी बच्चन पांडे लेकिन दोस्तों बच्चन पांडे फिल्म के साथ में आमिर खान की फिल्म लाल सिंग चड्डा का क्लेस होने वाला था और दोस्तों आप सब जानते हैं कि लाल सिंग चड्डा फिल्म जिसका बजट भारी भरकम है और आमिर खान की वो फिल्म है और आप सब जानते होंगे क आमिर खान की लाश्ट हीट दंगल थी और इतने सालों बाद भी आमिर खान को अभी तक क्लीन हीट नहीं मिली और अगर बच्चन पांडी के साथ में लाल सिंग चड़ा का क्लेस होता तो हम सब जानते हैं कि लाल सिंग चड़ा फिर से बोक्स ओफिस पर एक फ्लोप साबित हो और फिर से अक्षे कुमार के सामने हाथ जोड दिये जहां दोस्तों आमिर खान ने अक्षे कुमार से रिक्वेस्ट की है क्यों अपनी फिल्म बच्चन पांडी की रिलिज डेट में चेंज कर दियो और अब लाल सिंग चड़ा को बोक्स ओफिस पर सोलो रिलिज होने दे औ दोस्तों इस बात की पुष्टी खुद आमिर खान ने अपने ट्वीटर हिंडल पे की एक ट्वीट करते हुए जहां उन्होंने लिखाए कि मैं अक्षे कुमार का धन्यवाद करना दे चाहता हूँ जहां मैंने उनसे रिक्वेस्ट की और मेरे रिक्वेस्ट करने पर उन्ह तो दोस्तों सही माइने में देखे जा तो अक्षे कुमार सच में एक बहुत बड़े दिलवाले हैं जिनके सामने कोई कुछ भी मांग ले अक्षे कुमार कभी मना नहीं करते जहां दोस्तों आज एक साल में सिर्फ 52 हपते होते और हर कोई चाहता कि अपनी फिल्म को एक दोस्तों यहां पर अक्षे कुमार ने दरिया दिली दिखाई और अपनी फिल्म की रिलिश डेट को चेंज कर दिया हालाकि बच्चन पांडे की रिलिश डेट चेंज होने की वज़स से अक्षे कुमार के जो फेन से उनमें एक बड़ा घुसा देखने को मिल रहा क्योंकि कहना है कि बच्चन पांडे जिस तरह की एक मास मसाला मूवी है इस फिल्म को क्रिसमस के मुखे पर रिलिश करते तो वो फिल्म ज्यादा कलेक्शन करती हलाकि उन सब की बातों से मैं भी एग्री करता हूँ बच्चन पांडे फिल्म अगर लाल सिंग चड़्डा के साथ कले आप से देखे जाए तो यह दोनों फिल्मों के लिए फाइदे मन्द होगा क्योंकि अगर बच्चन पांडे और लाल सिंग चड़ा दोनों फिल्में एक साथ रिलीज होती तो दोनों फिल्मों के कलेक्शन कम होते जहां लाल सिंग चड़ा मुश्किल से 100 करोड की कमाई करती वही बच्चन पांडे 200 करोड तक कमई कर सकती थी लेकिन दोस्टो आब लाल सिंग चड़ा सोलो रिलिज होगी तो हो सकता है कि वो फिल्म 300 करोड कमा ले लेकिन दोस्तो यहाँ पर क्या होता कि जैसे दिसंबर के महीने में बच्चन पांडे और लाल सिंग चड़ा दो फिल्म में रिलीज हो जाती उसके दो हपते बाद यहाँ पे रिलीज होने वाली थी वरुन धहन के फिल्म मिश्टर लेले और मिश्टर लेले के प्रोड्यूसर कोन है करण जोहर और आप सब जानते हैं कि करण जोहर और अक्षे कुमार कितने अच्छो दोस्त है तो साथ करण जोहर की वज़े से भी अक्षे कुमार ने अपने फिल्म के रिलीज डेट चेंज कर दी लेकिन दोस्तों आप फेंस में एक बात का टेंस नहीं कि भाईया जैसे रामिर खान ने रिक्वेस्ट के हाथ जोड़के कि बच्चन पांडे को रिलेज़ डेट चेंज कर दो वैसा कई आप सलमान खान ना अक्षे कुमार से रिक्वेस्ट कर दे कि भाई लच्मी बम की भी रिलेज़ डेट चेंज कर दो और मेरी राधे को सोलो रिलेज हो जाने दो क्योंकि हम सब जानतें कि आमीर खान की तरह सलमान खान को भी काफी समय से क्लीन हीट नहीं मिली तो हो है कि सलमान खान भी राधे के लिए अक्षे कुमार से रिक्वेस्ट कर दे। या नहीं वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है कि आक्षे कुमार बार बार बड़ा दिल दिखा कर खुद अपना नुकसान नहीं कर रहे हैं उनकी फिल्मों के रिलिज डेट चेंज करते हैं और दोसरे प्रोडियोसर और एक्टर फाइदा उठा लेते हैं आपके आक्षे कुमार भी चाहते तो दूसरे एक्टर को बोल सकते थे कि मैं अपने रिलिज डेट चेंज यहीं करूँगा आप अपने फिल्म के रिलिज डेट चेंज कर लो आपके क्या राय है दोस्तों आपको क्या लगता है कि आक्षे कुमार को ये दरिया देली वाली ची लाल रखे अपना और अपने माता-पिता का जैहिंद वंदे मातरम